हेलो प्यारे बच्चों, प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Chemistry Guru G चैनल में। मैं हूं जेपी सिंह। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं अपना आज का लेक्चर। ये हमारा लेक्चर bsc 3rd year के लिए है, बीएससी फाइनल ईयर के लिए है, और हम इसमें जो पढ़ रहे हैं वो हम ऑप्शनल question पढ़ रहे हैं जिनमें टिक मार्क के लिए आता है, क्योंकि आपकी बीएससी के सिलेबस में इसी टाइप के question आते हैं। तो आज जो हमारा है वो यूनिट फर्स्ट है, मेटल लिगैंड बॉन्डिंग, इसका question नंबर 25 है। मैं इसके लगभग आपको कोई 80 question के करीब कराऊंगा जो आपके पिछले ईयर्स के जो पेपर हुए हुए हैं उनमें आए हुए हैं। ये question important हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं question नंबर 25। समझते हैं 20। तो यहाँ आज का हमारा question नंबर 25 है। हमसे 25 question में पूछा हुआ है कि क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत के अनुसार, ये अनुसार है, ठीक है, अनुसार धातु लिगैंड बंध की प्रकृति है, या इसे आप इंग्लिश में पढ़ लीजिएगा, according to crystal field theory the nature of metal ligand bond is, कि मेटल लिगैंड का जो बॉन्ड का जो नेचर होता है वो कैसा होता है। ठीक है, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के अनुसार। तो जो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी होती है, जो वो नेचर समझाती है किसका, मेटल और लिगैंड का, वो समझाती है कि इनके बीच में जो बॉन्ड बनता है वो कैसा बनता है, वो आंशिक आयनिक बनता है। ठीक है, पार्शियली आयोनिक, इसमें लिखा भी इसमें पार्टियली आयोनिक। ठीक है, तो पार्शियली आयोनिक होता है, ये आंशिक आयनिक होता है। तो इसमें हमारा जो बी पार्ट है question नंबर 25 का, ये हमारा बिल्कुल एकदम सही है। चलिए अगला question देखते हैं। तो अगला question हमसे पूछा गया है, निम्न में से प्रबल लिगैंड है। प्यारे बच्चों, इसमें हमसे पूछा गया है कि which of the following is the strong ligand, कि इनमें से जो स्ट्रॉन्ग लिगैंड है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग का मतलब प्रबल से ही होता है, स्ट्रॉन्ग लिगैंड है वो कौन सा है। ठीक है, तो ये जितने भी लिगैंड हमें इसमें दिए हुए हैं, तो इनमें से जो प्रबल लिगैंड है, जो सबसे हाई क्वालिटी का लिगैंड है, वो सी एन है। इसकी एक टेबल होती है, इसकी एक सीरीज सी होती है, वो आपको पढ़ा दी जाएगी जब हम इसका थ्योरेटिकल पोर्शन पढ़ेंगे। ठीक है, तो जो सबसे जो होता है वो कौन होता है, सी एन होता है। देखिएगा इसका आंसर, तो सी एन ही है इसका आंसर। चलिए चलते हैं अगले question में। तो जो हमारा अगला question है वो हमारा question है, in K four F E C N six the number of unpaired electron is K four F E C N six. ठीक है, कि के फोर एफ ई सी एन सिक्स में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं। चलिए देखिए, इसमें जो हम इसमें लिखा हुआ है हम इसे बहुत ही प्यार से आसानी के साथ में निकाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमने इस टाइप के question पहले भी कभी पढ़े हैं, सेकंड ईयर में भी, ठीक है, कभी ट्वेल्थ क्लास में भी पढ़े हैं, तो उसी बेसिस पे हम इस वाले question को यहाँ आराम से सोल्व कर देंगे। किस टाइप से करेंगे देखिएगा एक बार। ये था यहाँ हमारे पास में के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स, ठीक है, सी एन का होल सिक्स। अब अगर मैं इसे आयनों में डिवाइड करूंगा तो ये हमारे पास में बन जाएगा क्या, फोर के प्लस और plus F E C N का होल सिक्स, और यहाँ अगर मैं लिख दूँ तो इस पर फोर माइनस आ जाएगा। चलिए अगर अब अब हम यहाँ बात करेंगे एफ ई की, तो यहाँ जो एफ ई का एटॉमिक नंबर है वो कितना है, ट्वेंटी सिक्स है, और यहाँ इस पर चार्ज कितना आया हुआ है, प्लस का दो, तो इसमें टोटल इलेक्ट्रॉन कितने रह गए हैं, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फोर रह गए हैं, ठीक है। अब बात करेंगे ट्वेंटी फोर इलेक्ट्रॉन्स की, तो ट्वेंटी फोर इलेक्ट्रॉन्स में जब हम इसमें लिखना शुरू करेंगे इन्हें तो दो आठ, अब बाद के तो चले गए हैं, तो बीच में कितने बचे हैं इसमें, फोर्टीन बचेंगे, टू एट फोर्टीन टू ये होता है, तो इसमें से दो तो चले गए हैं, ये चौदह बचे हुए हैं इसमें। जब आप इन्हें अच्छे तरीके से लिखेंगे एस में पी में, तो दो आ जाएंगे एस में, छः आ जाएंगे पी में, और बाकी बचे कितने, कितने बच गए हैं, छः बच गए हैं, तो ये किस में आ जाएंगे हमारे डी में, ठीक है। तो इस टाइप से लिखे जाएंगे। तो जब आप इसे ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि डी में इलेक्ट्रॉन कुल कितने हैं, कितने इलेक्ट्रॉन हैं डी में, डी में इलेक्ट्रॉन है सिक्स, कितने इलेक्ट्रॉन हैं डी में, सिक्स इलेक्ट्रॉन है। जब आप डी के सिक्स इलेक्ट्रॉन को भरोगे तो आपको लगेगा ऐसा कि इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, मगर ध्यान से देखिएगा इसमें कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। जैसे कि हमने इसके छः इलेक्ट्रॉन भर दिए, एक दो तीन चार पाँच, और ये कितना भर दिया हमने, छः, हमने इस टाइप से भर दिए। अब हमें लग रहा है कि इसके पास में बहुत सारे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं, नहीं प्यारे बच्चों, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, नहीं है इसके पास में एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ जो हमारे पास में जो लिगैंड है वो कौन है, सी एन है। जो लिगैंड है वो कौन है, वो सी एन है। सी एन क्या है, एक स्ट्रॉन्ग लिगैंड होता है, एक प्रबल लिगैंड होता है, ठीक है। ये स्ट्रॉन्ग लिगैंड होता है, जिस कारण जो इलेक्ट्रॉनों का जो फिलिंग होती है, जो इलेक्ट्रॉन जो भरते हैं वो भरते हैं हुंड के नियम के अपोजिट। तो हुंड के नियम से आपने क्या समझा होगा, हुंड के नियम में आपने समझा होगा, जैसे हमने इसमें इलेक्ट्रॉन भरे हैं कि पहले एक फिर एक फिर एक, इस टाइप से पहले कंप्लीट भरेंगे एक एक होके, उसके बाद में पेयर बनना शुरू होगा। मगर वास्तविकता ये होती है जब कोई इस टाइप का आ जाता है स्ट्रॉन्ग लिगैंड इस टाइप के कंपाउंड्स में जो हम पढ़ रहे हैं इसमें कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में, तो जो इलेक्ट्रॉनों की जो पेयरिंग होती है वो हुंड के नियम के अपोजिट होती है, ठीक है, उसकी डायरेक्शन में नहीं होगी, उसके अपोजिट होगी। जैसे कि ये हमारे पास में कितने थे, सिक्स इलेक्ट्रॉन थे, तो इन सिक्स इलेक्ट्रॉन को हम इस टाइप से नहीं भरेंगे, इस टाइप से भरेंगे जिस टाइप से मैं आपको भर के इन्हें दिखाता हूँ, ठीक है। अब हम इन्हें इस टाइप से भरेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव, ये हमने इसके बना लिए हैं। ये हमारे पास में डी के सिक्स इलेक्ट्रॉन है, तो ये कुछ इस टाइप से भर जाएंगे, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। और कितने लिगैंड थे इसके पास में, छः थे, तो यहाँ हमारे पास में जो ये आ रहा था ये फोर, सॉरी थ्री डी, ये हमारे पास में जो यहाँ पे था ये हमारे पास में था यहाँ से थ्री डी, थ्री डी के बाद में क्या बन जाता है यहाँ फोर एस, फोर एस के बाद में फोर पी। ये इस टाइप से मैंने तीन भी और एक्स्ट्रा में बना दिए हैं, सॉरी चार बना दिए हैं, ठीक है। अब हमारे पास में कितने सी एन है, हमारे पास में कुल छः सी एन है। और सी एन है क्या? सी एन होता है लिगेंड, जिसे आपने B S C second year में खूब पढ़ा होगा। लिगेंड के पास में क्या होता है, मैन लिगेंड की कब कहेंगे किसी जो हमारे पास में कोई मॉलिक्यूल्स होगा या हमारे पास में कोई एनायन होगा, हम उसे कब कहेंगे लिगेंड? हम उसे लिगेंड तब कहेंगे जब उसके पास में कम से कम एक डोनर एटम प्रेजेंट होता है, जब उसके पास में कोई एक दाता परमाणु उपस्थित होता है जो एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकता है। तो यहाँ किसके पास में है? सी एन के पास में। सी एन जो है वो एक यूनिडेंटेट लिगेंड है। यूनिडेंटेट लिगेंड उन्हें बोल देते हैं जिनके पास में केवल एक ही ऐसा दाता परमाणु होता है जो इलेक्ट्रॉन का जोड़ा दान दे सकता है, ठीक है। तो यहाँ जो सी एन है हमारे पास में, जो हम इसमें पढ़ रहे हैं अपने क्वेश्चन में, सी एन हमारा एक यूनिडेंटेट लिगेंड है। तो एक कितना देगा? एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा देगा। तो प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, ये कुल हैं कितने? ये सिक्स हैं, छः हैं। तो छः कितने देंगे? छः इलेक्ट्रॉन के जोड़े ही देंगे। ये वन, ये टू जोड़े से बनाएंगे, ये थ्री, फिर ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। तो जब आप इसे ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें एक भी अकेला मीन्स अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। जब इसमें एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो इसका मतलब क्या हुआ, ये क्या है, ठीक है, क्या है ये, डाईमैग्नेटिक है कि पैरामैग्नेटिक है? चलिए पता लगाइएगा, ठीक है, बताइएगा क्या है ये, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो मैं इसको आपको बता देता हूँ, इसमें एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो जो हमसे सवाल पूछा गया है इसका जो आंसर है वो हमारा कितना है, जीरो है, ठीक है। चलिएगा, जीरो इसका आंसर हमारा हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है C F S C of F E C N six four minus is, हमसे पूछा गया है कि इसकी सी एफ एस सी का मान कितना होगा, crystal field stabilization energy of F E C N six four minus is, या हिंदी में पढ़ लीजिएगा इसे, F E C N six four minus की सी एफ एस सी है कितनी है। चलिए फॉर्मूला समझिएगा। देखिएगा आपने इसमें फॉर्मूला पढ़ रखा है, तो फॉर्मूला मैंने आपको कुछ इस टाइप से पढ़ाया था, minus zero point four M plus zero point six N out of bracket, अब में ये हमारा ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा। फिर इसके बाद में हमने यहीं लिख दिया था, इसके बाद में ही इसमें डेल्टा ओ प्लस, फिर डेल्टा ओ के बाद में हमने इसमें लिखा था आर पी। ये फॉर्मूला मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, कुछ पहले सवाल में भी पढ़ाया था, मैं आपको यहाँ भी समझा देता हूँ। <clears throat> चलिए, हमारे पास में जो ये जो निकल के आएंगे ये फॉर्मूले, जो वैल्यू हमारे पास में निकल के आएंगी, ये वैल्यू भी हमारे पास में जो डी ऑर्बिटल है उससे ही निकल के आएंगी। तो सबसे पहले आप मुझे ये बताइएगा, अभी अभी हमने ये पढ़ा था ये वाला एग्जाम्पल, तो यहाँ जो हमारे पास में एफ है, एफ के डी में कितने इलेक्ट्रॉन है बताइएगा, डी में कितने इलेक्ट्रॉन है, अभी तो पढ़ा था आपने, कितने इलेक्ट्रॉन है डी में, सिक्स इलेक्ट्रॉन है प्यारे बच्चों। यहाँ जब डी में यहाँ सिक्स इलेक्ट्रॉन है तब आपको इलेक्ट्रॉन भरने हैं। पहले इलेक्ट्रॉन किस में भरेंगे, टी टू जी में भरेंगे, उसके बाद में इलेक्ट्रॉन किस में भरेंगे, ई जी में भरेंगे, ठीक है। ये हमने बना दिया है क्या, टी टू जी, और इसके बाद में क्या बना दिया है हमने, ई जी, ठीक है। अब ई जी में कितने हैं, दो रहेंगे, और टी टू जी में कितने रहेंगे, तीन रहेंगे, ठीक है। ये हमने इधर दो लिए हैं, इधर तीन, तो हमारे पास में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, सिक्स हैं। अब आप सी एन को समझिएगा, सी एन क्या है, एक प्रबल लिगैंड है। सी एन एक कैसा है, प्रबल लिगैंड है। प्रबल लिगैंड का मतलब स्ट्रॉन्ग लिगैंड है ये, ठीक है। ये एक स्ट्रॉन्ग लिगैंड है, प्रबल लिगैंड है। तो जब आपके पास में सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो आप इन्हें कैसे भरेंगे, उनके नियम के अपोजिट भरेंगे आप इन्हें, one two three four five six. तो कितने इलेक्ट्रॉन है, छः के छः किस में है, टी टू जी में। ये जो जीरो पॉइंट फोर के साथ में जो वैल्यू आई हुई है ये किसके, टी टू जी की है, और ये जीरो पॉइंट सिक्स के साथ में जो वैल्यू आई हुई है ये क्या है, ई जी की है। फिर एक चीज़ और समझिएगा, ये जो आपके पास में जो आर निकल कर आया है ये पेयर की वैल्यू है वन टू थ्री, तो कितने पेयर हैं आपके पास में, इसमें तीन पेयर हैं, ठीक है। जब आप इसकी वैल्यू निकाल देंगे तो ऐसे निकाल लेंगे आप इसमें zero point four into six plus zero point six into zero, ठीक है। फिर बाद में लगा देंगे हम इसके क्या, delta O plus three P Q. ये थ्री कहाँ से आ गया बेटा, ये पेयर है। कितने पेयर बने हुए हैं इसमें, ये एक, ये दो और ये तीन, तीन पेयर बने हैं तो हमने तीन लिख दिया। पी की वैल्यू आपको निकालने के अलग से ज़रूरत नहीं है। पी किसे शो करता है, पी शो करता है पेयर को, पी मीन्स पेयर, ठीक है। और आर का मतलब क्या है यहाँ, आर का मतलब है नंबर से, ठीक है, नंबर ऑफ पेयर। और पी, पी यहाँ किसको शो कर रहा है, पेयर को। तो इससे हम बता सकते हैं कि इसमें कितने पेयर हैं, थ्री पेयर हैं, ठीक है। चलिएगा, अब अगर हम इसकी इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ कितना आ जाता है, माइनस का two point four D O plus three P. अब इस डी ओ को हम किस में चेंज कर देंगे, डी क्यू में। तो हमें पता है एक जो डी ओ होता है वो बराबर होता है किसके, टेन डी क्यू के। जब टेन डी क्यू की इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा माइनस का twenty four D Q plus three P. तो हमारा जो ऑप्शन है वो फर्स्ट वाला ही इसका सही है, ठीक है। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन है वो कौन सा है, पहला ऑप्शन है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में हमसे पूछा गया है, ठीक है, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। यहाँ हमसे पूछा गया कि सी टू प्लस इज, कि जो सी टू प्लस है वो है क्या है, ये हमें बताना है कि जो सी टू प्लस है वो क्या है, ठीक है, आराम से बता सकते हैं। पहला ऑप्शन है अनुचुंबकीय पैरामैग्नेटिक, दूसरा ऑप्शन है डायमैग्नेटिक प्रतिचुंबकीय। अब समझिएगा अनुचुंबकीय कब कहेंगे, ठीक है, अनुचुंबकीय उसे हम किसी भी आयन को तब कहेंगे जब उसके पास में होंगे अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, ठीक है, जब उसके पास में क्या होंगे, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे। अगर आप बात करेंगे अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन को हम बोल देते हैं इन्हें अनपेयर्ड, ठीक है, इन्हें हम क्या बोल देते हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। जिसके पास में भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे वो कैसा होगा, पैरामैग्नेटिक होगा। और जिसके पास में सभी इलेक्ट्रॉन कैसे होंगे, युग्मित होंगे, ठीक है, युग्मित होंगे, युग्मित को बोल देते हैं पेयर्ड, ठीक है, युग्मित को क्या बोल देते हैं, पेयर्ड। जिसके पास में सभी इलेक्ट्रॉन पेयर्ड होंगे वो कैसा होगा, वो डाईमैग्नेटिक होगा। और अगर किसी के पास में एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाता है तो वो कैसा हो जाएगा, वो पैरामैग्नेटिक हो जाएगा। तो जब आप बात करेंगे किसकी, सी यू टू प्लस की, तो मैं आपको एक बार इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के दिखाता हूँ, किसका, सी यू का, फिर सी यू प्लस का लिख के दिखाऊंगा। तो सी यू का जो होता है वो कितना होता है, वो होता है टू एट एटीन वन। अब अगर मैं बात करूँगा किसकी, सी यू प्लस की, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाता है टू एट एटीन। ठीक है, ये भी कंप्लीट भरे हुए हैं और ये भी कंप्लीट भरा हुआ है, चाहे चेक कर लीजिएगा। ठीक है, आठ इलेक्ट्रॉन है तो दो एस में रहेंगे, छः पी में रहेंगे और दस किस में रहेंगे, डी में। ठीक है, S two P six D ten completely भरा हुआ है। जब कंप्लीटली भरा हुआ है इसका मतलब क्या है, सभी इलेक्ट्रॉन इसके कैसे हैं, पेयर्ड हैं, सभी इलेक्ट्रॉनों का इसके का जोड़ा बना हुआ है। जब सभी इलेक्ट्रॉनों का जोड़ा बना हुआ है तो फिर ये क्या हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा डायमैग्नेटिक, फिर ये हो जाएगा प्रतिचुंबकीय। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, तो इसका ऑप्शन हमारा बी ही है, प्रतिचुंबकीय। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी पे। इसमें हमसे पूछा गया है the spin magnetic moment of a complex is 2.83 B M, the number of unpaired electron in the complex is. ठीक है, <clears throat> चलिए समझने की कोशिश करेंगे, इसका आंसर हम बहुत ही जल्दी बहुत ही आसानी से निकाल पाएंगे। कैसे कि जैसे इन्होंने इसमें लिखा हुआ है कि किसी संक्रमण धातु आयन का चुंबकीय आघूर्ण 2.83 बी एम है, इस आयन में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। ठीक है, ये जो वैल्यू निकल के आती है म्यू की, कैसे निकल के आती है, म्यू इक्वल टू क्या होता है प्यारे बच्चों, म्यू इक्वल टू होता है n in bracket n plus two, इस टाइप का हमारा फॉर्मूला होता है। अब इस फॉर्मूले में जब आप वैल्यू रखेंगे वन की, तो वन की वैल्यू रखने पे कुछ इस टाइप का ही हमारा बन जाता है, one one plus two equal to कितना आ जाता है ये रूट थ्री, और रूट थ्री की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री की वैल्यू टू पॉइंट एट थ्री तो नहीं होगी, वन पॉइंट सेवन समथिंग आ जाएगी। ठीक है, वन पॉइंट सेवन के समथिंग आएगी, सेवन वन कुछ इस टाइप से करके आ जाएगी। जैसे कि जो अगर ये केवल रूट टू आता तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाती, one point four one four, one point seven three आएगी। ठीक है, वन पॉइंट सेवन थ्री आ जाएगी। <clears throat> अब हम बात करेंगे रूट थ्री पे तो कितनी आ रही है, वन पॉइंट सेवन थ्री आ रही है, मगर अगर हम बात करें किसकी, हम बात करें रूट फोर की, अगर हमारे पास में किसी कारण इसकी जो वैल्यू है वो बढ़ जाए, जैसे कि मैं यहाँ वैल्यू कितनी रख दूँ, टू रख दूँ। ठीक है, तो ये जो एन है, एन इक्वल टू क्या होता है, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। तो जैसे ही मैं यहाँ इसमें टू वैल्यू रखूँगा तो रूट के अंदर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू Two plus two equal to कितना हो जाएगा, टू प्लस टू में दो दूनी कितना हो जाएगा, चार दूनी कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा, रूट एट हो जाएगा। अब रूट एट की वैल्यू हम कैसे निकाल सकते थे, ऐसे निकाल सकते थे, two into two into two, दो में से एक बाहर आ जाएगा तो यहाँ लिखा जाएगा two root two, root two की वैल्यू रख देंगे हम इसमें, कितना वन पॉइंट फोर वन फोर, तो ठीक है, तो हमारे पास में जो वैल्यू आएगी वो यही मिलती हुई इसकी आ जाएगी टू पॉइंट एट टू एट, इस टाइप से आ जाता है। तो हमने एक वैल्यू बढ़ा रखी है, तो इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, टू है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसे आराम से निकाल सकते हैं, तो इसमें कितनी आ जाएगा, टू आ जाएगा। जो हमारा टू वाला ऑप्शन है ये हमारा बिल्कुल एकदम सही है। चलिए देखिएगा, तो ये हमारा ऑप्शन बिल्कुल एकदम सही है। फिर हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास में थर्टी वन। तो थर्टी वन क्वेश्चन में हमसे पूछा हुआ है, इसमें थर्टी वन क्वेश्चन में ये पूछा हुआ है, for a given central metal ion and a given ligand the value of crystal field splitting energy is the order. Energy का ऑर्डर हमसे पूछ लिया गया है। किसी दिए हुए केंद्रीय धातु आयन तथा दिए गए क्रिस्टलीय क्षेत्र विखंडन का मान निम्न क्रम में होता है। चलिए मुझे आप सबसे पहले ये समझाइएगा, मैं आपको पिछली कई वीडियो में समझा चुका हूँ डेल्टा ओ क्या है, डेल्टा टी क्या है, डेल्टा एस पी क्या है। नहीं आया समझ में? चलिए एक बार दोबारा ध्यान से समझिएगा। Delta O, O for octahedral complex, ठीक है, ये जो डेल्टा ओ है ये स्प्लिटिंग एनर्जी है किसकी, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की। ये जो डेल्टा टी है ये है स्प्लिटिंग एनर्जी टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स की। टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स मतलब चतुष्फलकीय, ठीक है, ऑक्टाहेड्रल मतलब अष्टफलकीय। फिर इसके बाद में हमें एक और मिला हुआ है डेल्टा एस पी। अब ये डेल्टा एस पी क्या है, डेल्टा एस पी होता है स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो इसका मतलब आएगा डेल्टा एस पी का, अभी हम पढ़ भी रहे हैं इसमें, splitting energy of square planar complex. अब मैं लास्ट वीडियो में आपको एक थोड़ा छोटा सा पॉइंट और समझाया था, इनकी एनर्जी का डिफरेंस समझाया था मैंने आपको, जैसे कि जो डेल्टा एस पी होता है इसकी एनर्जी कितनी होती है, एस पी की कितनी होती है, डेल्टा ओ की कितनी होती है। तो इसे आप बड़े ध्यान से समझिएगा, ये मैं आपको पहले भी समझा चुका था। देखिएगा मैंने आपको ये समझाया था कुछ कि जो डेल्टा एस पी होता है ये इक्वल होता है किसके, थर्टीन डी क्यू के, ठीक है, थर्टीन डी क्यू के। बात करेंगे डेल्टा ओ की तो ये इक्वल होता है किसके, टेन डी क्यू के। बात करेंगे डेल्टा टी की तो ये इक्वल होता है फोर पॉइंट फाइव डी क्यू के। तो सबसे ज़्यादा एनर्जी किसकी होगी, एस पी की, उसके बाद डेल्टा ओ की, उसके बाद डेल्टा टी की। तो क्रम आपके पास में इसमें सी ऑप्शन है, इसे आप आराम से लगा सकते हैं, ठीक है। सॉरी बी ऑप्शन है, हम सी पे समझ गए, बी है, क्यों, क्योंकि पहले कौन सा आएगा, एस पी आएगा, फिर डेल्टा ओ आएगा, फिर डेल्टा टी आएगा। तो हमारा जो ऑप्शन है वो बी इसमें बिल्कुल एकदम करेक्ट है। चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो जो हमारा अगला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है हमारा इसमें से, निम्न में से किसकी क्रिस्टल क्षेत्र विखंडन ऊर्जा अधिक है, ठीक है। तो यहाँ हमसे क्रिस्टल जो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी है उसके बारे में पूछा गया है। तो इनमें से जितने भी हमें दिए हुए हैं इनमें से जो सबसे ज़्यादा क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी आएगी वो किसकी आ जाएगी, वो आ जाएगी सी आर की। क्यों? क्योंकि जब आप इनकी सबकी बात करेंगे तो इनमें से केवल सी आर ही ऐसा बचेगा जो यहाँ कैसा है, सबसे ज़्यादा एनर्जी वाला है। देखिएगा इसका ऑप्शन भी हमारे पास में सी आर ही यहाँ पे आ जाएगा, क्रोमियम ही आ जाएगा। चलिए बात करते हैं फिर इसके बाद में अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन भी कुछ ऐसी, प्यारे बच्चों अगर कुछ क्वेश्चन में समझाने के लिए कुछ नहीं होता है, केवल याद करने के लिए होता है कि किसकी अधिक है किसकी कम है, तो उसका आंसर मैं आपको डायरेक्ट से दे देता हूँ। कुछ के आंसर थ्योरेटिकल होते हैं, जिनके आंसर थ्योरेटिकल होंगे उनके आंसर मैं आपको जब इसका थ्योरेटिकल पोर्शन पढ़ेंगे तब ही समझाऊंगा, ठीक है। कोई समझाने लायक होगा, छोटा टॉपिक होगा तो उसमें साथ के साथ ही समझाता हुआ आपको चलूँगा। जैसे कि अब अगला क्वेश्चन आप इसमें पढ़िएगा, which one of the following has no C F S C in the octahedral complex, कि इनमें से कोई सा ऐसा है जो सी एफ एस सी नहीं रखता है किसमें, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स में। अगर आप उसकी सी एफ एस सी की वैल्यू निकालेंगे, सी एफ एस सी की वैल्यू कैसे निकालते हैं अभी आप समझ चुके थे कैसे, जैसे कि यहाँ लो स्पिन लिखा हुआ है और हाई स्पिन लिखा हुआ है, ठीक है। तो जब आप ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स में जाएंगे तो उसमें दोनों होते हैं, लो स्पिन भी और हाई स्पिन भी, और दोनों में इलेक्ट्रॉन भरने का जो क्रम होता है वो अलग अलग होता है, ठीक है। तो इनमें जो सी एफ एस सी की वैल्यू निकल के आएगी वो F E three plus B point की निकल के आएगी हाई स्पिन वाले की, ठीक है। तो जब हम इसमें सी एफ एस सी की वैल्यू निकालेंगे तो सी एफ एस सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। सी एफ एस सी की वैल्यू अभी मैंने आपको एक पिछले क्वेश्चन में निकाल के दिखाई थी, तो वहाँ से आप इसे देख के उसी टाइप से निकाल लेंगे। फॉर्मूला इसका वही होता है, minus zero point four M plus zero point six N bracket close हो जाएगा। इसके बाद में कितना आ जाएगा, delta O plus R P, ठीक है, आर पी। अब बस आपको ये पता लगाना है कि इसमें इलेक्ट्रॉन कितने हैं, इलेक्ट्रॉन लेने हैं, फिर आपको डी में भर के देखने हैं, डी में भरने के बाद में आपको ये देखना है टी टू जी में कितने हैं और ई जी में कितने हैं, ठीक है। अगर लो स्पिन हो रहा है तो याद रखिएगा जो लो स्पिन होगा वो किस में होगा, वो होगा जो स्ट्रॉन्ग फील्ड होगा, और अगर हाई स्पिन हो रहा है तो याद रखिए किस में होगा, जब उसमें कैसा होगा, लो फील्ड होगा। अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड होगा तो लो स्पिन, और अगर हाई फील्ड होगा, कोई स्ट्रॉन्ग कैसा होगा उसमें, हाई स्ट्रॉन्ग होगा, जैसे कि हमने इसमें पढ़े हैं, अ, स्ट्रॉन्ग लिगेंड, तो स्ट्रॉन्ग लिगेंड जो हमारे इसमें ऑक्टाहेड्रल फील्ड जो प्रोड्यूस करते हैं वो कैसा होता है, वो स्ट्रॉन्ग होता है। तो स्ट्रॉन्ग में जो होता है वो कैसा होता है, लो स्पिन, और जो वीक होते हैं लिगेंड वे कैसा कर देते हैं, हाई स्पिन, ठीक है। फिर अगली बार में चलते हैं, इसका जो अगला क्वेश्चन है हमारा, वो अगला क्वेश्चन है हमारा the order of splitting in cubic geometry is same as than in. घनाकार ज्यामिति के लिए विपाटन का क्रम निम्न में से मिलता होगा, तो किस में मिलेगा? अब यहाँ इसमें एक वर्ड आया है हमारे पास में, घनाकार। अब घन का जो आकार होता है प्यारे बच्चों, घन का आकार कुछ इस टाइप से होता है। अगर मैं आपको बनाने के लिए सही से जा रहा हूँ तो आप इसे किसी भी टाइप से बना सकते हैं और आराम से ही आपको वहाँ से ही क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो जो घन का आकार होता है वो कुछ इस टाइप का होता है, जैसा कि मैं आपको यहाँ बना के इसमें दिखा चुका हूँ, ठीक है। इस टाइप का होता है। जब आप इसके फलक निकालने की कोशिश करेंगे तो एक ही हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच और एक नीचे का ये छः हो जाएगा, ठीक है। तो जो और फलक की बात करेंगे हम इसके, तो फलक का मतलब एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इस टाइप से निकल के आ जाएंगे। तो ये जो होगी, ये जो स्ट्रक्चर होगा वो किसका होगा, केवल अष्टफलकीय का होगा, ठीक है। किसका होगा, अष्टफलकीय का होगा। अगर अगर कोई आपसे पूछे कि फलक कैसे निकालते हैं तो फलक कौन से निकाल लेंगे, ठीक है, आपको पता चलेगा। देखिएगा एक कोन यहाँ बनेगा, एक इसका दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात और ये आठ, ठीक है। टोटल जितने भी इसमें खूंट होंगे उनसे ही आप इसके फलक को गिन सकते हैं, ठीक है। तो ये कैसा है हमारे पास में, अष्टफलकीय है। इसका ऑप्शन चेक कर लेते हैं, तो इसका ऑप्शन हमारा सी ही है, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो जो अगला क्वेश्चन है हमसे पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा अनुचुंबकीय है। अब हमसे अनुचुंबकीय पूछा गया है अगले क्वेश्चन में। तो अब आपको पता है जो अनुचुंबकीय होते हैं जिन्हें हम क्या बोल देते हैं, पैरामैग्नेटिक। तो पैरामैग्नेटिक के लिए जो सबसे मेन चीज़ है, जो ज़रूर चीज़ है वो क्या है, वो होता है अनपेयर्ड, ठीक है, P A I R E D, unpaired electron. कि कैसा होता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है। तो आप ध्यान से देखिएगा इनमें कि इनमें ऐसा कौन सा कंपाउंड है जिसके पास में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। हम पहले वाले की बात करेंगे एन आई सी ओ के होल फोर की, तो यहाँ अगर एन आई के एटॉमिक नंबर की बात करेंगे तो शायद ट्वेंटी एट होता है, ठीक है, आप निकाल लेंगे। फिर कोई नहीं, हंड्रेड परसेंट ट्वेंटी एट ही होता है। जब हम बात करेंगे ट्वेंटी एट की, तो ट्वेंटी एट में कुछ इस टाइप से लिखा जाएगा, ये दो आठ सोलह दो, इस टाइप से। अब इसकी हम बात करेंगे क्योंकि इसने कोई भी इलेक्ट्रॉन अपना नहीं दिया है, तो यहाँ कितने हैं, ये हमारे पास में सिक्सटीन है। और जब आप सिक्सटीन को भरोगे तो सिक्सटीन को कुछ इसी टाइप से तो भरोगे, यहाँ टू सिक्स कितने हो गए हैं आठ, और यहाँ भी कितने आ जाएंगे, ये एट आ जाएंगे। तो इसमें भी क्या बन जाएंगे, इनके जोड़े बन जाएंगे, ठीक है। अब आप बात करेंगे इसमें इसके ऑप्शन की, तो इसका जो हमारा आंसर है वो कौन सा आ जाएगा हमारा, वो हमारा आएगा ऑप्शन डी, ठीक है। क्योंकि सीओ जो आएगा यहाँ एक प्रबल लिगेंड के रूप में आएगा। जब ये प्रबल लिगेंड के रूप में आएगा, स्ट्रॉन्ग लिगेंड के रूप में आएगा, तो इलेक्ट्रॉनों की कैसी हो जाएगी, बैक बॉन्डिंग हो जाएगी, डी फिल हो जाएगा कंप्लीटली। सी एन की बात करेंगे, ये भी स्ट्रॉन्ग में आ जाएगा।
एन एच थ्री की बात करेंगे वीक में आएगा, सी एल की बात करेंगे ये भी वीक में आएगा। तो जब ये यहाँ वीक में आएगा तो इसमें क्या हो जाएंगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे। क्यों? क्योंकि कितना आ रहा है इस पर टू माइनस आ रहा है। तो जब टू माइनस आ रहा है तो यहाँ ये अपने दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है। ये लिखा हुआ था ना हमारे पास में, ये दो आठ सोलह दो, तो ये दो इलेक्ट्रॉन तो डोनेट कर देता है, मगर डी में कितने इलेक्ट्रॉन बचते हैं, एट बचते हैं। और अगर एक लिगेंड हमारे पास में इस टाइप का होगा कि वो वीक लिगेंड होगा तो वो बैक बॉन्डिंग नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो यहाँ इलेक्ट्रॉनों का जो फिलिंग होगी, जो इलेक्ट्रॉन भरेंगे वो किसके नियम के अनुसार भरेंगे, वे भरेंगे हुंड के नियम के अनुसार, ठीक है। और अगर हम हुंड के नियम के अनुसार एट इलेक्ट्रॉन को भर देते हैं किसमें, डी ब्लॉक में, तो इसमें क्या होगा, इसमें दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आपको पा जाएंगे, ठीक है। One two three four five six seven eight, तो इसमें आपको दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब ये क्या है, अनुचुंबकीय है, पैरामैग्नेटिक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो जो अगला क्वेश्चन है वो कितना है हमारा, थर्टी सिक्स है। इसमें हमसे पूछा गया है with strong ligand which of the following metal ion configuration will form square planar complex. प्रबल लिगेंड के साथ निम्न में से कौन सा धातु आयन विन्यास समतल वर्गाकार जटिल यौगिकों का निर्माण करेगा, ठीक है। तो यहाँ आपसे क्वेश्चन पूछा गया है क्या कि समतल वर्गाकार जटिल, ठीक है। तो समतल वर्गाकार जटिल यौगिकों का जो निर्माण करेगा उसमें डी के पास में इलेक्ट्रॉन कितने होने चाहिए, एट इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। क्यों? क्योंकि जो एस के भी दो इलेक्ट्रॉन होंगे वे भी किस में आ जाएंगे, डी के पास आ जाएंगे। डी कैसा हो जाएगा, कंप्लीट भर जाएगा, फिर एस खाली हो जाएगा और एस के साथ साथ इसमें पी भी खाली हो जाएगा। तो इस टाइप के जो कॉम्प्लेक्स होंगे वो क्या बनाएंगे हमारे पास में, वो बनाएंगे हमारे स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स, ठीक है। जैसे कि इसमें लिखा हुआ भी है स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स, यही पूछा गया है, तो हमारा ऑप्शन इसमें कितना आ जाएगा, डी एट हो जाएगा। मैंने आपको प्यार से समझा दिया, ये समझ में आपको आ गया होगा कि डी में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, आठ होंगे, और लास्ट में कितने होंगे, इससे जो लास्ट वाली सेल होगी उसमें दो होंगे, ये दो भी लेकर कितने करेगा, आठ पूरे करेगा, एस खाली हो जाएगा, पी खाली हो जाएगा, तो जो चारों के चारों इलेक्ट्रॉन होंगे वो किस में भर जाएंगे, एस में और पी में। तो इस टाइप से जो बनेगा वो हमारा क्या बनेगा, स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स। तो ऑप्शन हमारा इसका सी बिल्कुल एकदम सही है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है ligand are defined as molecule और आयन हैविंग, के लिगेंड क्या होते हैं, ठीक है। लिगेंड वे अणु या आयन होते हैं जिनके पास होता है क्या, a bond pair of electron, बिल्कुल गलत है। दूसरा है a lone pair of electron, बिल्कुल एकदम सही जवाब है। क्या लिगेंड किन्हें कह रहे हैं हम, लिगेंड उन्हें कह रहे हैं जिनके पास में होता है एक lone pair of electron. C में हमसे पूछा गया है a pair of surplus electron, और सी में हमें यह दिया हुआ है a pair of S electron, एक एस इलेक्ट्रॉन का जोड़ा, ठीक है। तो ये हमारे सब गलत हैं, केवल हमारा जो बी ऑप्शन है वही इसमें सही है, lone pair of electron. Ligand बोलते ही उन्हें हैं जिनके पास में होते हैं लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो इसका हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। जो अगला क्वेश्चन है हमारे पास में, वो अगला क्वेश्चन है हमारे पास में थर्टी एट, थर्टी एट question है हमारा, which theory about coordination compounds explain the formation of coordinate bonds between the metal and atom और एनायन आर लिगेंड्स। चलिए हिंदी समझिएगा इसकी।
उपसहसंयोजी यौगिकों में निम्न में से कौन सा सिद्धांत धातु परमाणु या आयन तथा लिगैंड के मध्य उपसहसंयोजक बंधन बनाने की व्याख्या करता है? कौन करता है इनमें से? तो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी है, ठीक है। चलिए देखते हैं इसका ऑप्शन, सॉरी इसमें ऑप्शन हमारा ए है, क्या? संयोजी बंध सिद्धांत। तो ये जो संयोजी बंध सिद्धांत है वीबीटी वैलेंस बॉन्ड थ्योरी, यही हमें शुरू में ही समझा देती है कि जो मेटल और लिगैंड होते हैं वे एक दूसरे से किससे जुड़े हुए होते हैं, वे एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं किससे? कोऑर्डिनेट बॉन्ड से, ठीक है। चलिए अब चलते हैं अपने अगले सवाल में, और ये हमारा आज का आखिरी सवाल होगा। अब हमारा जो अगला सवाल है वो हमारा सवाल है question number 39, which property of the complexes is not explain on the basis of valence bond theory, ठीक है। जटिल यौगिकों के संबंध में निम्न में से कौन से गुण की संयोजी बंध सिद्धांत के आधार पर व्याख्या नहीं की जा सकती है, ठीक है। तो इसमें हमारा जो ऑप्शन है वो बी है। इसके अनुसार हम किसी के भी कलर की कोई भी एक्सप्लेनेशन नहीं कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो प्यारे बच्चों वीडियो को लाइक कीजिएगा और थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा चैनल पे भी, इसे वीडियो को शेयर कीजिएगा, थोड़े से और सब्सक्राइबर हमारे गेन हो सकें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।